अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हो आप सब, खैरियत से हो? माशाल्लाह रमज़ान मुबारक। आज चांद रात है सऊदी अरब में, माशाल्लाह कल इंडिया में रहेगा। बहुत सारी न्यूज़ थोड़ी बहुत बातचीत करेंगे और भी थोड़ी बहुत आप लोगों से न्यूज़ वगैरह शेयर करेंगे। सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए, comment कीजिए, प्लीज़ वीडियो शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों तक पहुँचे। और इंडिया में कल रात में भूकंप आया था ज़बरदस्त, इसी टाइम पे जिस टाइम पे ये वीडियो बना रहा हूँ दस बज के चार मिनट हो रहा है। वीडियो लेट बनाने का रीज़न ये है कि अब रमज़ान में वीडियो लेट आएगी क्योंकि न्यूज़ भी लेट आ रही है, तो आप लोगों को अपडेट देना ज़रूरी है। क्या पता अभी मैं वीडियो बना दूँ, थोड़ी देर के बाद कुछ चेंजेस आ गए, समझ रहे हैं ना। तो क्योंकि सऊदी अरब में था मैं रमज़ान में, तो ज़्यादातर सहरी के टाइम पर न्यूज़ आती थी, तो कुछ ना कुछ चेंजेस आते थे, तो वो सहरी के टाइम पे आता था सऊदी के टाइम से। इसके लिए मैं देख रहा हूँ थोड़ा सा आगे पीछे कर लेते हैं टाइमिंग आगे पीछे, क्योंकि आपको पूरी अपडेट मिले। ये नहीं चाहता कि मैं दो घंटे बाद कोई नियम कानून आ गया अब आपको पता ही नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो वीडियो पूरा देखिएगा एंड तक, आपको न्यूज़ मालूम हो जाए। और माशाल्लाह तस्वीर, एक ऐसी तस्वीर जो देख रहा हूँ मैं, माशाल्लाह बहुत 2020, 21, 22, 2023 में ये फ़ोटो हमारे सामने आया है माशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही चलता रहे। और आज शाम के आसपास का ये फ़ोटो है जो आप देख रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए ऊपर में भी भीड़ है अल्हम्दुलिल्लाह, और नीचे देखिए यहाँ पे पूरा कितना अच्छा से लग रहा है, बहुत खूबसूरत लग रहा है जो बन गया है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। न्यूज़ देखता हूँ ना ये वाला तो बहुत सुकून मिलता है और बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि बहुत दिनों के बाद ऐसी भीड़ लगी है। और एक रमज़ान ऐसा था जो अकेला आदमी घूम रहा था, याद है, अल्लाह ना करे वैसा टाइम दोबारा आए और वो टाइम कभी भी ना आए। बहुत गैर गैर मुल्कियों की हालत बुरी हो गई थी। अब अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं माशाल्लाह, और रमज़ान के चांद को लेकर रमज़ान का चांद नज़र आ चुका है और तस्वीर भी आ चुकी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। 22 मार्च का ये फ़ोटो है जो कि आप देख सकते हैं, ये चांद है जो इन्होंने चांद का फ़ोटो लिया है। और देख सकते हैं इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिक सेंटर ने रमज़ान की पहली तस्वीर जारी की है, रमज़ान के चांद की पहली तस्वीर जा, जारी की है। और ये तस्वीर बुधवार को रमज़ान के चांद की तस्वीर अबू धाबी से ली गई है। ये फ़ोटो सऊदी में नहीं लिया गया, ये फ़ोटो अबू धाबी में लिया गया है, यूएई के अंदर लिया गया है, देख लो। तो इस बार रमज़ान का चांद कहाँ दिखा? यूएई में अल्हम्दुलिल्लाह। और अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा, भ्रष्टाचार के ख़िलाफ़ पहले ही दिन ऐसी न्यूज़ आ गई है। रमज़ान में भी इन लोगों को चैन नहीं है। सऊदी अरब में भ्रष्टाचारी लोगों को पकड़े गए हैं, 142 अधिकारी को हिरासत में लिया गया है। ये लोग एंटी करप्शन बहुत सारी चीज़ों में, टैक्स में, कस्टम अथॉरिटी में सब लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। 1631 जांच हुई जिसमें से इन लोगों को पाया गया जो कि ये सारे के सारे दोषी हैं।
भाई बहुत अच्छी बात है कि सऊदी अरब में नियम कानून सब के लिए एक है, चाहे वो अजनबी हो या सऊदी, और सबके लिए एक कानून है, कोई फ़र्क नहीं है। ये मेन बात है अल्हम्दुलिल्लाह। और इन सब के ऊपर कार्रवाई की जा रही है। लगभग दो सौ इक्यावन अधिकारियों से पूछताछ की गई है। इनमें आंतरिक मंत्रालय, रक्षा, राष्ट्रीय रक्षक, विदेश मामले में, विदेशी मामले में भी कुछ जो सेटिंग वेटिंग से सऊदी अरब बुलाते हैं उन लोगों के लिए भी यहाँ पे मतलब कि दिया गया है। खैर चलो, जैसी जो न्यूज़ आपको बताते रहते हैं। अगली अपडेट मैं शेयर करूंगा। रमज़ान में गोल्ड लेना चाहेंगे, घर पे किसी न किसी को गिफ्ट देना चाहेंगे तो माशाल्लाह गोल्ड भी सस्ता है रमज़ान में, आप लोग गोल्ड ले सकते हैं और बहुत सही है। बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है ज़्यादातर रियाल रेट बताया कीजिए। रियाल रेट बता के फ़ायदा ही क्या है यार, आप लोग पैसा भेजने जाएंगे तो आपको पता लग ही जाता है। बाईस रुपये पचास पैसे के आसपास है, बाईस रुपये के आसपास रियाल रेट है, आपको चल रहा है, अपने इंडिया का भी देख सकते हो। रमज़ान को लेकर के तो न्यूज़ है ही, इसके साथ साथ कैदियों के लिए एक और गुड न्यूज़ आई है। सऊदी अरब में अजनबी या सऊदी कैदी हैं तो उन लोगों को भी अब आप एप्सर पे बैठे बैठे ही आप उनको छुड़वा सकते हैं। आप जो है कैदी के लिए एप्सर अकाउंट से एक नंबर जारी करके और आप पब्लिकली चंदा जमा कर सकते हैं एप्सर के थ्रू, और आप एप्सर के थ्रू उस सऊदी को या अजनबी को छुड़वा सकते हैं अगर उसके ऊपर कोई जुर्माना है तो। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बहुत सारे अजनबी लोग सऊदी में टिकटॉक चलाते हैं, सोशल मीडिया चलाते हैं, जेल के अंदर मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि डरिए मत, हिचकिचाइए मत। अगर आपको हेल्प की ज़रूरत है, मतलब आपने गुनाह किया है तो भी, गुनाह नहीं किया है तो भी, मैं आपकी मदद करने को तैयार हूँ। अगर आप लोग एक वीडियो प्रॉपर डिटेल के साथ भेज दीजिए कि मैं कहाँ से हूँ, क्या प्रॉब्लम हुआ और उसके लिए आपको हेल्प चाहिए, एक एक रियाल भी कोई आपकी मदद कर देगा तो आपका प्रॉब्लम जो दस सालों में भी सॉल्व नहीं होगा वो एक साल के अंदर, छः महीने के अंदर में सॉल्व हो सकता है। और रमज़ान में हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, कोशिश करेंगे, ट्राई करेंगे इंशाअल्लाह। अगर आप लोगों ने ऐसा कुछ मतलब भेजा तो हम यहाँ पर भी किसी बहुत सारे लोगों की मदद कर सकते हैं आप लोगों के थ्रू इंशाअल्लाह। ठीक है, यदि कुछ न्यूज़ आपको शेयर किया हूँ, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा रमज़ान को लेकर के। रमज़ान में कल जो मैंने वीडियो बनाई आप लोगों को शेयर किया और रमज़ान के बारे में जो भी बंदिशें हैं वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, आप लोगों को पता भी है। दोपहर की वीडियो मैंने बनाई है तीन साल को बैन को लेकर के। तो हमारे शाहिर भाई आए घर से, तीन साल का बैन लगा हुआ था उन पे, लेकिन उनके कफ़ील ने उनको बुलाया तो तीन साल का बैन उनका हट गया पुराने कफ़ील के साथ। बहुत सारे लोग मुझे बोलते रहते हैं कि बाहर ऐसा वीडियो वगैरह मत बनाया कीजिए जिससे हमें कोई फ़ायदा ना हो। देखिए, आप ही लोगों के जैसे भाई लोग आते हैं जाते हैं, जो जाते हैं घर पहुंचते हैं कोई परेशानी में होते हैं, फिर हमें बताते हैं, then हम उसके थ्रू एक वीडियो बना देते हैं जो आप लोगों तक पहुंचती है और हेल्प के तौर पे आपको फ़ायदा हो जाता है। सऊदी के अंदर में बैठे बैठे आप किसी भी सऊदी से इतना सारा सवाल जवाब करेंगे, कोई भी नहीं बताने वाला आपको। और किसी जानकार से भी पूछेंगे तो उनको खुद नहीं पता होता सही सही से कि ये सच में सही है या गलत है। कई सारे लोगों को याद होगा कि मार्च में 21 मार्च को 21 मार्च 2021 या 2020 में कानून आया, 20 में कानून आया था, लेकिन लागू जो है 2021 में हुआ था कि हम अपने कफ़ील से कोई ज़रूरत नहीं, जैसे कोई कंपनी में काम करता है तो हम एग्ज़िट लगा सकते हैं, छुट्टी लगा सकते हैं, बट ये हुआ है या नहीं हुआ है, मतलब अब हम आपसे अपने आप से कफ़ील से छुट्टी लगा सकते हैं या फिर कंपनी से छुट्टी लगा सकते हैं, एग्ज़िट लगा सकते हैं। इस पर मैं आपका एक हिंस लेकर रखूँगा और इस पर मैं वीडियो बनाऊँगा कल इंशाल्लाह, और आप लोगों को बताऊँगा प्योर प्रूफ के साथ में, क्योंकि हमारे एक फ्रेंड है, उन्होंने सारी जानकारी इकट्ठा की है, तो हम चाहते हैं कि उनके थ्रू ही आप सबको ये जानकारी मिले और पक्की तरीके से मिले। अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक comment शेयर सब्सक्राइब, दुआ में याद रखिए। रमज़ान का टाइम है तो दुआ में ज़रूर याद रखिए। और खपसा बहुत याद आ रहा है। आप लोग अगर रमज़ान में कोई भी ट्रैवल कर रहे हो इंडिया तो मेरे लिए खजूर लेकर के आना प्लीज़। दिल्ली भी कोई आ रही हो तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिए। सऊदी का खजूर खिला दो यार प्लीज़, और टैंग पिला दो सऊदी का, कोई भी पिला दो, जो पैसा बनेगा मैं आपको दे दूँगा यहाँ पे, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।